सामने पेश करता हूँ और अगला सेग्मेंट जो इपोर्टेंट है हमारे बच्चों की नजरीय से उसको पेश करूँगा टीचर ने कहा था कि एक बार एक वजीर आला बाच्या शिकार के लिए निकला वजीर ने उनको रोका और कहा कि भाई साब कुछ भी करना सामने आप ज चाहर दिनों तक उस समय देशागन जो करते थे सफर जो करते थे पैदल गोड़ सवाई पर करते थे दो चाहर दिन के बाद शैतान खड़ा हुआ शेटान सिर्फ देड़ फीटका था आहां ऑस ता ए वहाँ पर बादस्षा को चलेंड किया और उसको कहा कि मेरे साथ लडाइकर बाद्षा अट्टा कट्टा छह साथ फीट का बाद्षा उसने उस देड़ फीट कि शेटान की दरब देखकर हसी आई उसके साथ लड़ाई हुई लड़ाई होते सी वह देड़ फिट का था हार गया पर बादच्छा ने सोचा कि यार वाट अबॉट माई स्टेटस यह सब बहुत इंपॉर्टन अग्शा उसको जिन्दा चोड़ दिया आगे बढ़ा दो चार दिन और हुए दो चार दिनों के पात फिर से वह देड़ फिट का राक्षा फिर से आगे आया लेकिन वह तीन फिट का था इस बार दूसरी बार लड शैतान ने बाक्षा को फटम कर दिया तो मॉरल अब दूस्टोरी जब कभी भी आपको कोई भी परेशानी हो उसको जगह पे सॉल को अदर्वाइस एक विल भी कम दा मॉंस्टर इन यूर लाइफ नाव यूड़ लाइक टो रिक्वेस्ट तो पॉल उसको परेशानी हो उसक इस प्रोग्राम के लिए दस्टी बार्वी के सेटब के लिए यहां पर आए हुए बड़ी ताड़ा दिन आए हुए सब्सक्राइब पादक्वर्ट हर साल की तरह इस साल भी यहां पर मुझे वक्तू किया गया आपके बीच मैं बहुत देव रहां मैं 26 जन्मरी और 15 अगस्ति की प्रोग्राम के अंदर बहुत बागदोड़ में यहां पर आता हूं और सबाद करने का मौका मिला है मैं सबसे पहले तो इन तीनों हद्रात को मुझे उर्दू आती नहीं मैडम करें मुझे हिंदी आती नहीं यह बहुत सब्सक्राइब आप इतनी अच्छी तरह से आप उर्दू के अंदर याहां से मुखातिब हो तो आप काबिले मुझारक बाद है आती नहीं यह जहन से न बिल्खुल ताहिं से निकाल तो आप अच्छी तरह बोल सकते हैं और मेडम से अभी नंगन करें कि इतनी इतके उत्कुर्ष्टी दित्या विद्ध्य जिनन नमारतर पार्गे देशन के लिला है दोस्तों बहुत सारी बातें यहां पर आती है रहीम भाई ने यह तो कहीं परसों से यहां पर आ रहा हूं जब बार्भी जुनियर कोलेश शुख करने का प्रॉब्ल मसला आया यह आपके साजिस्वर बहुत हुशार है बहुत जहीं है यह गवर्मेंट की पॉलिसी होती है रहीम भाई ने जब आला के रहीम भाई को मुवालत बात देना चाहूंगा इसके लिए यह बड़े घाटे का सौधा है और घाटे का सौधा बहुत कम लोग करते हैं जैको घाटे का सौधा इसलिए मैं कह रहा हूँ यहां पर बच्चे भी बढ़े हुए है यह मैड़ा मैं सुरेखा मैडम और अलाहिम भाई है और अडारों में बारावी साइंस हमें पढ़ने की कितनी दी जाती है और यहां पर कितनी ली जाती है और कितने लोग पैसे अदा करते इसका अंदाजा लगा लो तो है कि नी घाटे का सौधा मालम है दूसरी तरफ कितनी पीस है यहां पर कितनी फीस है सब देते फिस फिर भी काउन की फिक्र है इसलिए इसलिए यह कदब उठाया है अब यह चल रहा है तो पॉलिशी मेंटर होता है साइजी सर मेरे पास आए तो साइस पहले के सार जूनियर कॉलेज शुरू करना है और पॉलिशी गवर्मेंट के पॉलिशी क मुताबिक N.O.C की दोरत पड़ती है N.O.C बगेर दूसरे आज क्योंकि हमारा अदारा जो है बहुत पुराना अदारा है जूनियर कॉलेज का पहले से होँपर कयाम है और शेहर में जूनियर कॉलेज होने के बावजूद मैं जूनियर कॉलेज अगर निकारना है तो N.O.C सुरू हो एक जृणी का क्लास पूरा हो गया बारीक हो गया और पहली बैच आप इमत्यान देने के लिए जा रहे हैं जाने वाले बारीवी के इमत्यान को फेस्ट करने वाले सभी को मैं मुबारक बात देता हूं और अल्ला तबरक ताला से दुआ करता हूं कि अच्छे से यहां पर बच्चे मेडम ने बहुर अच्छी बाते बता ही मैं सोच रहा था देखो मैं कहता हूं हमारे एपी जी अबूल कलाम जो है वो कहां करते थे करना है लेकिन उसके अंदर कुछ चीजों का पत्थे भी पालना पड़ता है यह भी याद रखिए अभी अमर रहीर भाई बता रहे थे जीना और जीतना एक मशूर वीडियो है शायर आप मेंसे किसी ने देखा भी होगा एक फुगा फोड़ने की कंपेटिशन हो देखा है किसी ने बच्चों ने देखा सबसे आखरी जिसके हाथ में रहेगा वह जीतेगा अब जीतने के लिए सब लोग क्या करते हैं जीतने के लिए सब एक दुसरे का फुगा फोड़ना शुरू कर देते हैं मतलब जीतने के लिए किसी को नुकसान पहुचानों तुसका आखरी मोशनमे मतलब भी वताया कि है अगर आप चाहते हैं तो सब जीत सकते थे कोई किसी का फुक्गा अगर फुरता नहीं तो सब जीतो तो आगे जाने के लिए हमने किसी के पहर नहीं खितना चाहिए बच्चे अभी यहां पर अपने तास्रों का इधार कर रहे हों और मैं मेरी पूरी जिंदगी जो है इसी दर्स तद्रीश के अंदर चली गई और चालीस साल मेरे जो है मैं बच्चों के सामने हमेशा बोलता रहा हूं एक बात जो मुझे खटकी मैं बोलता हूं इस्पीच करने के लिए बच्चे यहां पर बहुत सारे आये और हमेशा आते हैं इसको लोके अंदर आते हैं लेकिन जिस कोईफिदेंस के लिए एक बच्चा करने चाहिए है और यहां दो चुमले की वज़ाई दो जुमले बोलो गया होगा है ऊफिदे रखना चाहिए आपको अरे हम तो कौन के कहते हैं अभी तो आज शाहीन के नाम से जो है तो पूरा हिंदुस्तान के पशीनी जो है छोट रहे हैं बड़े बड़े लोगों के और उनकी सासे बन होती है तो तू शाही है परवाज है काम तेरा तेरे सामने आजमा अरुभी है तो हम ऐसी कौम से ताल्दुक रखते हैं जिसका हमक मैं जजबत का इधार किया गया मुझसे दूआ की दरफास्ता हमेशा की जाती है एक कहानी में दूआ की निजबत से आपको सुना हुआ और उसके बाद अपनी बात ख़त्म करूँआ कि अभी गाज गर्मिश हुए है बहुत को सुना और अभी तक सर्भी का मौसम था मैं ज बुड़ा बाप है उसकी दो बेटिया है एक बेटी किसन के यह दिए है और एक बेटी कुमार के यह दिए आपके प्रिंसिपल साथ जब मेरे रहनी आई और इसलिए मैं आपको बता रहे हुआ तो पुराने दमानी की बात है आज के जैसे तो सब जितने सादन हो गया और जितनी जड़ावाजे मात हो गया वैसे थे नहीं बुड़े बाप ने सोचा कि चलो बारिश का मौसम अब शुरू होना माई की तप तप धूब है तो दोनों बेटियों को मिलके आए दोनों कि आभाजी देके सामने की अबारिश इतने सारे घैसे मिटेके बैट्टी के बरतन बछार या यह बरतन बशुक रहे है और आप अन्हे को दुणा में आए लॉत बारिशंप दिन नाए बारिश बीन नाए ताके ये वर जो हमारा ठुझ जाएं और हमारी जिन्दगी जो है खुशकवार बन जाए आगे चले दूसरे घर गए जहां किसान किसान की ना बेटी दीव गई थी वहां रुके रुखने के बाद कुछ बातचीत की और किसान बेटी ने कहा कि अब बादीर मेरे लिए भी दूआ कीजिए ये देखिए सब खेट जो है खेट पूरी तरेब होकर तयार है और अब जो है शिर्फ बारिश का इंतजार है तो अल्ला तहला से दूआ कीजिए कि बारिश जल्दी से आ जाए तो हमारी खेटी खुशकवार हो जाए अब ये बुजूर के बुड़ा बाप किस बेटी के लिए दुआ करे कुमार की बेटी के लिए दुआ करे कि किसान की बेटी के लिए दुआ करे तो कभी ऐसा इनसान जो है कश्म कश्म मुक्तेला हो जाता है मैं इस वक्ते में बहुत जाना हो गया है सभी बच्चियों को द तालीम के देवर से अरास्ता होकर अपने आने वाली जिंदगी जो है कुछगार तरीके से गुजारे कौन के बच्चे जो है उच्छी तालीम हासिन करें और मुल्की मुल्के की तरक्टी के अंदर अपना हाथ बार लगाए तो इस मिशन में आप सब कामियाब हो यहां पर रह अजरात का सौस्ता का शुक्रियादा करता हूं मुल्की साथ के यहां पर आमद हो चुकी है और वक्त का मैं भी इसलिए मैं अपनी बात को मुख्तसर करता हूं अल्लाह शुक्रिया सर्थ और यह बात हमेशे याद रखेंगे कि हमें हमारे कलफुस को कम नहीं समझना मुख्ति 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 फारुग मद्नी साथ यहां पर आचुके हैं बहुत यह खुशी की बाते हैं और मैं मुख्ति साहब से और स्टेज पर मौझूद सारे महमानों से गुजारिश करता हूं कि है हम आइडियल इंग्लिश मेडियन स्कूल एड जुनियर कॉल अप स आइस की तरब से दस्वी और बार्वी की बच्चों को असलाम अलेकुम रख्मतुल्लाही वरकातुए जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 2013 को मुझे सब हमारे 2013 को पहली ब्याश की 10 स्टैंडर की और यह 2013 से मुसलसल सिलसिला जारी है मैं यह मानता हूं और जानता हूं देखा ह हूं कि आज तक किसी अधारे ने जो बहुत बुड़े हो चुके हैं अभी तक जिनकी उमर बहुत जादा हो चुकी अधारों की कभी मैंने यह देखा नहीं हूं या सुरा नहीं हूं कि उन्होंने उनके बच्चों को बहुत सारा गिट देके भेजी हो लेकिन यह हमारा प्य ना कुछ देते हैं यहां से अज़र टोकोन अफलो हो था हमाई तरफ से वह चेर्वान साथ की ओर से पहले साल हमने उनको साड़े पाश यह रोपे का ट्याप दिये थे सारे बच्छों को चालीज बच्छे दे उसके बाद हमने साड़े त्यार यह रोपे की साखली दिये बच की ए और माशाओला बहुत मैंच के बाद इन दुजर्गों की दुआ है मेरे साथ और हमारे चेर्वन का सर्फ मेरे सर पर हमेशा हात रहा है बहुत गल्तिया करता हूं लेकिनों बोलते चलने दे मैंने कहा है कि हमको 11 ज़रू करनी है मैनेज्मेंट से बात किया मैंने तो इन किस रहा पर जा रहे हैं उपको ध्यान नहीं दिया जा रहा है देखो और पढ़ नहीं रही है एक मसला होता है कि लोग बोलते हैं कहां उतर बेज़रे बच्चों को कहां जा रहे हैं तो हमने कहां कि बच्चे घर में रहेंगे घर में पढ़ेंगे यह बच्चों का अपना घर है हमारे यहां बच्चों को बहुत आज़ादी पड़ने की लेकिन अल्ला का बड़ा करम है कि बड़े डिसीब्लिन नहारे बच्चे रहते हैं आज तक कि कभी किसी ने सुनाने हों कि हमारे यहां पर कोई ऐसा कुछ हुआ है जो उसे जगड़े वे या किसी लड़के लिकिन बड़े अच्छे घर के बच्चे उनके पैरेंस के में बड़ा शुफ्यादा करना चाहता हूं कि उन्हें हमीशा में साथ दिया है और अंकल ने कहां कि ठीक है देखो करना है तो करो ठीक है जाओ फिर फिर सरके पास गया तो लेका सारसने लगे में देखके क्या गयरी खोल देखके क्यां तो साइंस कि लिए ने मुझे किया हाँ ठीक है जाओ अनोची दिये और हर वक्त पर अधी रात हो कभी जब भी मैंने पर आउंकल को यह काम यह करना है तो कभी audio कि नहीं कहा कि नहीं है भी नहीं बात तीक है जो करना हो जाओ रात नहीं देखिए दिद यहमन महिनत के बाद, आज मुझे लगता है कि हमारी बारवी साइंस, जो साइंस का हमारी फैकल्टी आई है, जुनियर कॉलेज, वो मुकंबल हो चुका है, क्योंकि हमको इंडेक्स नंबर मिल चुका है, सब मिल चुका है, आज मेरे बच्चे, बड़े प्रावट से साथ मैं कहता मादम के, they will show their talent in the examination, and they all have the capability, they all have guts, this is only because of my talented teacher, the hard-work teachers, and behind them, my backbone, my raheem uncle, और मेरे सुजातरी सर, कादरी सर, सरों से मैं अक्सर जाके बोलता हूँ, अस्तरम से इसे भी, कि जब भी नड़ा हूँ, उन्हेंने कहां कि क्या काम है, बोल मेरे को, हम बोलते हैं, सर यह सर के कर गया है, सर यह काम है, हाँ ठीक है, चलो करते हैं, आप आजाओ, अभी कर लो तो आप सब की दुआए हैं, आप सब का बहुत बहुत शुक्रियां, जैसे सर ने कहां कि 12 भी लेकर आ गए, तो सर ये हमारी तो महिनत है है, लेकिन आप लोगों की दुआओ का असर है, जो हम 12 भी या साइंस का चला रहे हैं और अपने का घाटे में चला रहे हैं, तो लिये हम धातं अपर नहीं देखे लिए, ये अवलाद हमारी। और अव्हम जब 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 चंटेगे, जब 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 चंकेंगे, जब सो विंग मेरेखे जब शुप उप शैक जब शोर, इस जब जब श्रप शी एंड दिखिआरह, ये चुथा सर्प एंडल कंज सब्सक्तर सब करना लेकिन बहुत सहना पड़ेंगा तो आज तक्रीब है हम तुपालों से डरते नहीं है ना को किनारे पे नहीं लगते हैं दर्के मारे हम नाव को लहरों पे चला कर अपना सफर पुरा करने वाले हैं इन लोगों की दौाओं की वज़े से और मौलाना साब में हमेशा हमें दौा दी है और दौा देते रहेंगे आप सब बच्चों के लिए वह अतना किंती वक्त निकाल कर यहां पहुचे हैं मैं सबसे दर्कास करूँगा कि सब खामोशी से इनकी बात सुने इसके बा से डिसिप्रिन बनाया रखें मैंटेनेंट बाया रखें जूरो नाइस आइवान वें दो मौलाना विल स्पीक वन दडाइशेर और मैं इजारत चाहूंगा कि हमारे दस्वी और बारे के बच्चों को यह जो ब्याग है इस बार हम देना चाहेंगे मौलाना के पात भी लग मुझाइट बार देना शारत चाह्फार बार रहान वें वी पोगमे के खेंच वाहशेर इसमिद्यू कर देना मैं दो और भेगव। मुझाइद बिसमिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम नहमदु रहो नुसल्यालारसूलिहिलकरीम अम्माबाद मैं चुंके इस स्कूल के लिए कोई नयाद में नहीं हो कि मैं फॉर्मालिटी देखूं कि मुझे मेरे नाम से बुलाया जाए और पिर सन्मान किया जाए इसलिए कि एज्यूकेशन इनसान को फॉर्मालिटी से निकाल कर हकाईक पर लाता है ये सबसे बड़ा एज्यूकेशन का समरा होता है मैं अपनी बात का आगास कर चुका हूँ मेरे बहुत प्यारे बच्चों और बच्ची ओ सबसे पहले तो मैं आपको दिल से मुबारक बात पेश करता हूँ कि आपने अपनी जिन्दगी के किम्ती लमहात को सर्फ करने के लिए एक अजीम मकसद को चुना आपके अपने महलों में जिन महलों से आप आ रहे हैं उनमें रोजाना कितने बच्चे पनपते हैं पैदा होते हैं बढ़ते हैं आप अपने साथ बच्पन में खेलने वाले कई बच्चों और बच्ची ओं को देखेंगे उनका सर्वे करेंगे और वैसे भी ये जमाना सर्वे का चल रहा है चाहे जिस एतिमार का सर्वे हो रहा हो अब गोर कीजिए कि कई बच्चों को उनके पैरंट्स ने गाइड नहीं किया या मिस गाइड किया जिसकी बुनियात पर वो जिन्दगी के सही लुटफ से महरूम है वो जिन्दगी की नियमतों को बहुत दूर की बात है खुद जिन्दगी को भी नहीं समझ पा रहे हैं के वाट इस डेफिनेशन ओफ आफ आवर वैल्यूएबल लाइफ लाइफ इस वैरी वैल्यूएबल गिफ्ट फ्रॉम अवर बिलोड अल्लाह रबुल लजजद जिन्दगी ये इनसान की अल्लाह रबुल लजजद की तरफ से दी हुई बहुत बड़ी नहमत है लेकिन सुनिए खुरान करीम ने एक सूरत नाजिल की इमाम शाफिर रहमत अल्याली जैसे बहुत बड़े रिसर्चर मेटम गुज़रे है वो लिखते हैं कि एक स्मॉलेस्ट फकरा और पेरिग्राफ पुरान शरीप में है अगर सिर्फ वो सूरत ही नाजिल होती और कोई सूरत उपर से ना आती तो भी इनसानों की हिदायत के लिए काफी था वो सूरत है वालास्र इननल इनसान लफी खुसर आप गोर कीजिए मैं आपकी थिंकिंग को जरा इन्वाइट करता हूँ सिर्फ आपके लिसनिंग नहीं मुझे आपकी थिंकिंग चाहिए जरा आप अपना दिमाग मुझे थोड़ी देर के लिए दीजिए मुटिवेशन के प्रोग्रामों में दिमाग के साथ खिला जाता है कानों के साथ नहीं और हमारी इस कौम की इस वक्त की बरबादी का पस्ती का इन्हितात का बहुत बड़ा सबब ये है हम जबान और कान से खिलने में लग गए हैं दिमाग और तिंकिंग से नहीं खिले जिस दिन हमने अपने दिमाग को और अपनी तिंकिंग को सही तोर पर इस्तेमाल करना शुरू किया तो फिर हम इस देश में एक जबर्दस्त खिसम का इन्खिलाब पैदा करेंगे और इस देश ने अपने बहुत अच्छे और ब्राइट पास्टेंस को जो गुम कर दिया है हम थिंकिंग के जरीए उसको दोबारा बलके उससे ज्यादा इस देश को आबाद कर सकते हैं लेकिन उसके लिए हमें मुलकर लोग नहीं चाहिए और सुनने वाले लोग नहीं चाहिए वक्त पास करने वाले लोग नहीं चाहिए हकाइप के साथ और किसी भी चीज़ के डीप स्टेडी तक पहुँचने वाले लोग चाहिए खुरान करीम कहता है जमाने की गसम और देर आर सो मैनी काइंस ओफ वार्ट्स फॉर जमाना इन अरबिक लेंगवेज जमाने के लिए अरबी जबान में कई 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 वर्ट्स आते हैं इसलिए के अरब लोगों की सखावत उन लोगों ने देखी होगी जो मक्ता मदीने जाते हैं या कमस कम आपने अगर टेलिवीजन पर देखा हो तो रमजान शरीप में एक एक अरब हज़ारों लोगों को शाम का इफ़तार करवाता है अपने याँ तो दो लोगों को भी नाश्टा कराओ तो सबसे पहले बोलते हैं फोटो कीचवा के मैंने दो लोगों को नाश्टा कराया और मौलाना को शाल भी ओड़ाते हैं तो शाल एक और फोटो लेने वाले 10 लोग के मैंने शाल ओड़ाई और मौलाना की तरफ कम देखेंगे मुझे माफ करना मैं केश पेमेंट करने का आदि हूँ आज तक तो मैंने न उदार किया है न उदार दिया है न लिया जो बात हो मैं भी चल लहा हूँ, मन्जिल पर पहुँचे न पहुँचे लेकिन एक दूसरे की तारीफ करते करते रात बसर हो जाए, सुबह हो जाए तो खुजाते बैठे, कि यार आराम भी नहीं किया मन्जिल भी नजर नहीं आ रही है ये जमाने की बड़ी मुसीबत है तो कुरान करीम ने बहुत से अलफाज का सिलेक्शन करने के बजाए बहुत गोर तलब बात है कसम खाने के लिए असर का लफ़ लिया असर, आरभी जबान में कहते हैं निचोडने को इसलिए जियूस को असीर कहते हैं अगर आपको जियूस उठाएंगे उसका बॉक्स तो उस पर असीर लिखा हुआ मिलेगा कुरान क्या कहना चाहता है कि जमाना, वक्त और एज ओफ यूमन या एज ओफ इनसान इतनी कीमती चीज़ है कि अगर आप उसको इस्तेमाल नहीं करेंगे तो वो आपको निचोड कर रख देगा अगर आप उसको इस्तेमाल नहीं करते अरबी में ये कहने वाले ने कहा कि जमाना तलवार की तरह है अगर आप उसको इस्तेमाल नहीं करेंगे तो वो आपके उपर इस्तेमाल हो जाएगी हम भारत वासियों ने सबसे ज्यादा जिस नहमत की नाकदरी की है वो टाइम की नाकदरी की है मैं आपको किलियर बताओं मैंने यॉरप के एरपोर्ट्स अमेरिका, ऐस्टेलिया, अफरीखा, इंगलेंड के एरपोर्ट्स वहां की फैक्टरीज, वहां के ड्राइवरों और वहां की बहुत बड़ी बड़ी तन्जीमों में देखा कोई काम करते वक्त मुबाईल को हाथ तक नहीं लगाता बलके गुदश तक कल ही मेरे पास इंगलेंड से मेरे एक दोस्त ने भेगा के बिटिश गवर्मेंट ने एक नया कानून कल पास किया के डियूरिंग दे ड्राइविंग अगर कोई शक्स मुबाईल इस्तेमाल करते हुए पकड़ा जाता है तीन साल का लाइसन उसका एड डेड टाइम जब्त कर लिया जाएगा और फिर नए सिरे सो उसको आगास करना पड़ेगा अगर स्कूल का मदरसे का या किसी कमपनी का कोई करमचारी मुबाईल देखते हुए पकड़ा जाता है उसको एड डेड टाइम वहां से रवाना कर दिया जाता है लेकिन हमारे यहां का हाल यह है कि चरवाहिल भी इसमें लगे हैं और चरने वाले भी इसमें लगे हैं और रिजल्ट क्या कोई रिजल्ट नहीं हमें क्या काश कि हम इस नाइमत का अच्छा इस्तेमाल करते है मैं एक मुफ्ती हूँ आप में से अगर किसी को सवाल हो रहा है कि अगर मुदी जी चालू अजान में अपना भाशन रोक सकते हैं तो हजरत क्यों नहीं रोक रहे हैं मैं मुफ्ती हूँ मैं आपको एक और्थारिटी के साथ मसाला बताता हूँ कि अजान के वक्त अगर कौम के फाइदे की कोई चीज हो रही हो तो उसको रोकना नहीं रोकना ये इसके इनसान के अख्तियार में है नॉट निससरी के उसको स्टॉप किया जाए मैंने ये जवाब दे दिया ताके हमारे उपर मुझे मालूम है क्रिटिसाइज की निगाहीं भी रहती है कि मौना ना लोग कहां से पकड़ लिये गाए और इसको इश्यू बनाया गया है इसलिए कि दुनिया में सबसे सस्ता अगर कोई है बिचारा तो मौलवी और जिनकी कहीं नहीं चलती तो मस्जिद में आकर चलाता है ये इस कॉम्यूनिटी की मैडम बहुत बड़ी खराबी है जबके दूसरी जगों पर देखो और इसकी वज़ा से ये कौम बहुत पीछे जा रही है कि अपने टीचरों और अपने इंसानों और अपने वो आईद मुझे मालूम है मरतबा कैनेडा में बहुत अच्छा वाकिया है मैं आपको सुना हूँ कि एज्यूकेशन कितनी वैल्यूएबल चीज है कैनेडा में एक मरतबा एक टीचर को रॉंग साइट पर पार्किंड करने की वज़ा से कौट में बुलाया गया उसको पुछा गया कि वाट इस यूर आइडेंटिफिकेशन एन आरसी नहीं पूछा गया उसको पूछा गया फिरा आइडेंटिफिकेशन क्या है उसने का सर आइम टीचर फॉरन जज्ज ने अपने कलम रख दिया और कहा आपको एक्सक्यूस करें उससे पहले मैं खुद आपकी तरफ से एक्सक्यूस करता हूँ कि टीचर हो और रॉंग साइट पर पार्किंग करें ये कभी नहीं हो सकता कोई इमर्जनसी काम होगा जिसकी वज़ा से आपने रॉंग साइट पर पार्किंग किया उसके कंपेरिजन में अभी जब मेरी गारी आई तो मैंने देखा कि मेरी गारी को आने के लिए भी जगा नहीं थी ये एक स्टडी कॉम्पलेक्स का हाल है लोगों ने किसने कहीं अपनी मोटर साइकल खड़ी कर दी किसने कहीं कर दी मेरे भाईयों और मेरी बहुत प्यारी बेहनों और बेटियों हमें जिन्दगी में सबसे पहले सिस्टम लानी चाहिए एड्यूकेशन के बाद अगर हमारी लाइफ में सिस्टम नहीं आती तो फिर हुआ एड्यूकेशन मैं समझता हूँ सिर्फ डिगरी लेने के लिए है मैंने इसी मंच से एक मरतबा एक बात कही थी आज फिर इसको रिपीट करता हूँ मेरी प्यारी बेटियों को और बेटों को खास बोलता हूँ एड्यूकेशन इस दे एम आफ लाइफ एड्यूकेशन जिन्दगी का मुकसद है जिन्दगी का जरिया नहीं है उमकसद है और मकसद को समझने की जरूरत है एड्यूकेशन आने के बाद अगर हमारी जिन्दगी वोई कौने खापरे में थूचने की कोई चीज चीज कहीं फैंक देने की और किसी भी जगा बैड जाने की आदते नहीं छुटती तो मैं समझता हूँ आपने पी-एच्डी भी कर लिया हो इसका कोई हासिल नहीं है एग्जुकेटेड आदमी को अपने डिगरी बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती उसका खुद का कल्चर उसकी लाइफ का मेरेजमेंट उसकी लाइफ का पुरा का पुरा सिस्टेमेटिक धाचा यह बता देता है कि यह आदमी कोई एग्जुकेटेड आदमी है देखो गरीबी और सादगी गरीबी और मिस मेनेगमेंट इसमें कोई जोड नहीं है हमें वुर्बत का रोना रोकर अपनी मिस मैनेगमेंट को और किसी भी किसम की बदनजमी के उपर परदे डालना ये टोटल गलत है तो आज के मंच से मैं आपको बताता हूँ कि कुरान करीम क्या कहता है जमानी की किसम और जमानी के लिए उसने असरका लव इस्तेमाल किया आपने देखा होगा अब गन्ने का दोर शुरू होने वाला है बिल्कुल तैयारी है इसलिए कि आज जब मैं दोपहर में निकला और गारी में टेंपरेचर देखा तो आपने डाक्टर मुश्ताक साब को आपने बताया है मैंने का देखो डाक्टर साब ये चालीस डिगरी टेंपरेचर जा रहा है आज चालीस डिगरी टेंपरेचर है और शॉरू ही बेहतर जाने आगे क्या ओगा मुझे जो बताना है एपने ओंडने पिलने वाले को देखा कि गन्ना वो डलता है बराबर फिर दो बारा डलता है फिर सेह बारा डलता है जर्रा बराबर भी उसमें कोई रेजा और रेशा मैं दोनल लफ़ बोल ला हूँ रेजा और रेशा भी नहीं छोड़ता उसमें एक कत्रा भी अगर हो तो उसको निचो लेता है इससे आज मैं अपने बच्चों को सबख देता हूँ जमाने को इतना निचोड़ो इतना निचोड़ो इतना निचोड़ो कि हमारा एक सेकंड भी बगेर काम के न जाए हम एक एक सेकंड के बारे में सर्वे करने वाले बने मेरा ये मिनिट, मेरा ये घंटा, मेरे ये सेकंड किसी काम में इस्तेमाल हुए इवन के इसलामी ओपिनियन क्या है खेल कुद के बारे में मैं आपको बताओं, आप हर्गीज ये ने समझो मैं आपको फिर कह रहा हूँ I am authorized मुफ्ती, मैं कोई proudly नहीं कह रहा हूँ मेरी बात में वजन पैदा करने के लिए कह रहा हूँ आप कोई भी खेल खेले, लेकिन अगर आपकी नियत ये है इससे मेरा दिमाग खुलेगा और खिलेगा मेरा दिमाग खुलेगा, खिलेगा मेरे बदन को ताकत मिलेगी, एक्टिमिटी आएगी और मेरे अंदर फ्रेशनेस आएगा तो इस खेलने को भी इसलाम अबादत कहता है इसको पूजा समान करार देता है ये खामों का दिमाग में बिठा रखा है कि नहीं मौलाना के बयान में बठेंगे ना तो वो तो सिद्धी जी बात करेंगे खेलने को उतने का नहीं कुरान स्रीफ पड़ो अरे बाई क्यू ड़ते हो मौलाना लोगों से एक तो ये माबाप ने बच्पन से डरा के रखा है कि अगर बच्चा रूता हो तो डाइरेक बोलते ये क्या रुषिबत है कि बच्पन से बच्चे के दिमाग में मॉलाना का डर पैदा किया अरे जो फलیکसिबिलिटी जो फलیکसिबिलिटी जो ब्रॉटनिस नेरो माइन्ड से हटकर ब्रॉटनिस आपको रीयल मॉलाना बताएंगे वो आपको किसी जगह नहीं मिलेंगे आप खेलिए, कूदिए, सुबह में चलिए, वाकिंग कीजिए फजूर पाक अलेहिस्सलाथुस्सलाम तो अपनी सवारियों के दर्मियान भी रेस करवाते थे आपके गोड़े, आपकी उटनियां उनके दर्मियान रेस होती थी मकसद सक्ता नहीं होता था, मकसद टाइम पास नहीं होता था मकसद यह होता था, कि ये गोड़े तेज चलने की आदिट डालें तो जरूरत पढ़ने पर वो बैटने जाएं, जरूरत पढ़ने पर वो काम आ सकें तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ जमाने की गदर करो आगे कुरान इस बात पर कसम कहता है कि दुनिया के तमाम इंसान इंसान में मेल फिमेल दोनों आते हैं दुनिया के टोटल लोग घाटे में खसारे में लॉस में हैं तो अब सवाल पैदा हो रहा है कि अगर पूरी दुनिया के लोग घाटे में और खसारे में हैं तो पैदा करने वाले क्रियेटर ने ये वर्ल को क्रियेट क्यूं किया फिर इतना बड़ा निजाम खेल खुद के लिए चलाया क्या अल्ला फाग ने आगे फरमाया जिनमें चार बाते होंगी वो कभी लॉस में नहीं जाएगा सिर्फ चार बाते अगर हैं तो वो लॉस में नहीं जाएगा नमबर एक क्रियेटर के वफादार बनो इमान का मतलब होता है पैदा करने वाले का वफादार बनना जिसने इस धर्दी पर हमें रखा और इस आस्मान के नीचे रखा उसके वफादार उसके वफादार बनने का तरीखा ये एड्यूकेशन सिखाता है हाँ इनसान अपने दिमाग से नहीं सबच सकता कि मेरे पैदा करने वाले को क्या चीज़ पसंद है और क्या चीज़ पसंद नहीं है देखो पैदा करने वाले ने वेरी इंटेलिजन फुल बात में कर रहा हूँ पैदा करने वाले ने बहुत पहले कहा था कि पिग खाना हराम है आप सब जानते हैं कि सुवर खाना हराम कुटा खाना हराम और इस किसम के जानवर खाना हराम चाइना ने इन चीजों को हराम नहीं समझा और इनको खाना शुरू कर दिया ये कोरोना वाइरस इनको लग गया और मैं आपको बड़े confidence से कहता हूँ अगर पैदा करने वाले के हम वफादार हैं तो हमें ये समझना चाहिए कि जब बहुत जोरदार जुमला अल्ला पाक ने मेरे दिमाग में डाला तोज्जु दिये कि जब पैदा करने वाले ने ये जबीन और आस्मान टोटल हमारे ही लिए पैदा किया है तो वो किसी मकसद के खातिर बोलता होगा कि ये चीज मत खाओ ये चीज खाओ अरे दुनिया की तमाम चीजें जब हमारे लिए पैदा की गई तो वो हमें क्यों रोकेगा पता चला और साइंस ने इसको तसलीम किया कि जिन चीजों से उपर वाले ने मना किया उन चीजों में अगर इस्प्रिच्श्यूल पावर का कोई लॉस है तो वहां फिजीकली भी उसमें बहुत बड़ा नुकसान है और ये आप गूगल पर जाओ रिसर्च करो तो आपको पता चलेगा कि जिन जिन चीजों को हमारे पुरान ने हराम करार दिया है इसी तरफ ये जो हमारी आखे हैं हम नहीं समझते हम समझते नॉर्मली हमने किसी चीज़ को देख लिया मामला खतम हो गया साइंस आज इस बात को तसलीम करती है कि जब इनसान किसी चीज़ पर नजर दोड़ाता है तो उसकी निगाहों में से वेवज निकलती है वेवज निकलती है उसके निगाहों में से और फिर आगे सुनिए आगे का जुमला अगर आपको पता नहों तो वेवज रिफलेक्समेंट करके वापस भी आती है उसकी नजरों में जाहिर सी बात है जब वो गंदी चीज़ों को देखेगा गलत चीज़ों को देखेगा तो फिर उसकी आँखें खराब होंगी और आँख आँख की हद तक नहीं है आपको मालूम है अगर आप एर ड्रॉपस आई में डालो तौप और आई ड्रॉपस एर में डालो तौप और ये दोनों ड्रॉपस अगर आप अपने मूं में डालो तौप तो ऐसे ही आपको जो चीज़े देखनी है आप वही चीज़े देख सकते हैं आपको जो चीजे नहीं देखनी आपको जो चीजे नहीं पढ़नी है आपको नहीं पढ़ेंगे आपको जो चीजे नहीं सुननी है आप नहीं सुनेंगे इसलिए कि कान और हार्ट इसका जबर्दस्त कनेक्शन है साइंस पढ़ने वाली हमारी बच्ची या बच्चे जानते होंगे कि कान का दिमाग का और दिल का बहुत गहरा रिष्टा है इसलिए तो कुरान करीम ने इस साइंस की दावत देते हुए अब वो एक अजीब बात है कि कुरान जिस जमाने में नाजिल हुआ वो सिंपली जमाना था तो उसने आसान अंदाज में बात की और तीन चीज़ें बोली कि जिन से उपर वाला नाराज होता है उनकी तीन चीज़ों पर वो इस्टेम लगा देता है एक दिल, एक कान और एक आँख उसमें बोर करो क्रान ने ये तीन चीज़ों का लफज क्यूं इस्ते बारे किया इसलिए कि ये तीनों चीज़ें मिलकर ही इनसान के दिमाग को फिर दस्तक देती है और इनसान का दिमाग कोई फैसला करता है और दिमाग फिर उसके उपर कोई जज्जमेंट लेता है हमें इस जमाने में मेरे बच्चों को बच्चीयों को आज के प्लेटफॉर्म से खास तोर पर सबसे बड़ा पेगाम आएट में देना चाहूंगा तीन चीजों की आप हिफाज़त करेंगे नमबर एक कान नमबर दो आँख और नमबर तीन दिल ये तीन चीज़ें अगर आपने सम्भाल ली तो आप भी वक्त के अबुल कलाम बन सकते हैं आप वक्त के बहुत बड़े साइंटिस्ट वक्त के बहुत बड़े रिसरचर बन सकते हैं तो मैं अर्ज करना ये चाहता हूँ एज्यूकेशन को अल्ला की बड़ी नहमत समझो और हमारी कौम के मुख्यीरीन मुफक्किरी मैंने दौनों लफ़े बोले हैं इसलिए कुछ मुख्यीर होते हैं कुछ मुफक्किर होते हैं दौनों मिलकर इस वक्त जो एक लहर चला रहे हैं एज्यूकेशन की उसकी हमें खदर करनी चाहिए और तीसरी बात जो सबसे इंपोर्टन में कहना चाहता हूँ हमारे बच्चे बच्चियां अपनी मन्जिल को मतायन न करें कि दस बारा हो गया या अवर जर्मी नहीं आप अपनी जर्मी को जारी रखिए अल्लामा इक्बाल ने एक शेर में कहा है उकाबी रूह बेदार होती है जब नौजवानों में उकाबी रूह जब बेदार होती है नौजवानों में नजर आती है उन्हें अपनी मन्जिल आस्मानों में और हमारी इस भारत को बर्बाद करने के जो प्लान बनाये जा रहे हैं मेरे नस्दीड उसका सबसे बड़ा मुखाबला एड्यूकेशन से ही किया जा सकेगा इसलिए कि एड्यूकेशन आएगा आदमी में सेंसिटिविटी आएगी एहसास पैदा होगा शुगूर बेदार होगा और शुगूर बेदार होने के बाद आदमी गलत चीज़ को बरदाश नहीं कर सकता है उसका रिजल्ट हम अगी देख रहे हैं माशालला कि एड्यूकेटेड लोगों ने बिला तफरीख किसी रिलीजियन और मजहब के बातिल के खिलाफ आवाज उठाई उनने मजहब को क्या चीज़ थी कि एड्यूकेशन के केमपस से ये चीज़े उठी वो कोई धार्मिता कोई काक्टरता वादी चीज़ नहीं थी वो एड्यूकेशन था जो इनसान को अंदर से एक आवाज दे रहा था कि जल्म को हम बरदाश नहीं कर सकते हम ये तफरेखे को बरदाश नहीं कर सकते ये एड्यूकेशन अपने अंदर लाइए पढ़िए खूप पढ़िए आपका सबसे अच्छा साथी जिन्दगी में किताब होगा आप जितने पैसे मुबाईल के पीछे लगाते हो मेरे बच्चों अल्ला का वास्ता आप उतने पैसे बुक्स खरीदने में लगाईए हमारे बच्चे बच्चियों में आजकर पढ़ने का दोर नहीं है वो थोड़े थोड़े दिनों पर मुबाईल बदलने का चक्कर चलाते है आप लाइए बुक्स लाइए अच्छी अच्छी बुक्स उन्हें पढ़िए डाउनलोड कीजिए बुक्स को अगर किसी को पीडियेफ में बुक्स भेजो तो सबसे पहले उन्हों बिगाड़ता है कि यार कोई वाटसेप की इमेज भेखते तो चलता है ये पीडियेफ को क्या भेखते है खामोगा इसको डाउनलोड करना हो ये आदमी के बुरे जौक्स की अलामत है कि उसको इल्मी चीजों से कोई दिल्चस्पी नहीं है हमें इल्मी चीजों से दिल्चस्पी होनी चाहिए खोज लगाने की अपने अंदर आदत पैदा कीजिए ऐसे केंपस की गदर कीजिए और आगे अपना मन्जिल अपनी सफर को जारी रखते हुए बढ़ते रहिए मैं दिल से मुबारक बात पेश करता हूँ दौा देता हूँ अप सब को बहुत ज्यादा मुबारक फरमाए हमारे जिन बच्चों को दस्वी और बार्वी के इंतिहान देने है अन के इंतिहान को आसान फरमाए मैंने इस से पहले एक वजीफा बताया था वजीफा लेना चाहर है आप एक रुपया भी लिलूँगा मैं आपसे मैं वो बेचने वाले वजीफाँ का काम नहीं करता आप अपने इंतिहान के दिनों में रोजाना रोजाना सुबह सूरे कलम only two records सूरे कलम को पढ़ लीजिए मैं आपको guarantee देता हूँ आप result आने के बाद याद करोगे कि मदनी साथ हमें बहुत अच्छी चीज़ बता जर गए थे सूरे कलम को दो रूप लेकिन उसके लिए शर्त है फजर की सुन्नत और फर्स के दर्मियान पढ़ना अब आप संद्राइज के बाद उसको पढ़ेंगे तो वो effective नहीं होगा सुबह की गोली सुबह में लेनी पढ़ती है और before lunch हो या before snacks हो अभी जो है snacks है माशालला सुबह आपने time पर breakfast किया दोपेर में lunch किया अब आप बीनर करेंगे लेकिन इन दोनों के बीच में जो आ रहा है वो snack snack आ रहा है ना तो अब वो उसमें भी आजकल तो डाक्टर लोग पहले क्या था सिर्व इतना लिखते थे के सुबह दोपेर शाम लेकिन अब वो दो चीज़े और बढ़ गई बिफोर और आफटर इससे पता चला कि वक्त के गीत वक्त पर गाये जाएं तो ये अच्छा लग जाई अगर किसी के यहां आज बच्चा पैदा हुआ और उसके वली में में आप उसको अकीके की दावत दे रहें आपको मुबारक हो आपके यहां बच्चा पैदा हुआ तो सामने वाला बोलेगा बच्चा पैदा होने को 20 साल हो गए आज उसकी शादी है अब आप कौन से आपकी मुबारक बद आपके पास रखिया तो जो चीज जिस वक्त पर अच्छी लगती है एक तो आप यह वजीफा कीजिए दूसरा बहुत शॉर्ट एंड सूइट घबराना नहीं रोजाना किसी भी टाइम पर अब दूसरे वजीफे के लिए कोई टाइम का बंदारन नहीं और एक साथ बैटना भी और पर्दा जरूरी नहीं हस्बन ल्लाहु निखमल वकील चार सो पचास दफा और इम्तिहान में जाने से पहले उपर वाले से मदद मांगिए दो रकास सलात अलहाज़त पढ़कर और इमानदारी का सुबूत दीजिए मैं आपके लिए दौा करता हूँ आपको अपनी हर मन्जिल पर सुर्खरू बनाए कामियाब फर्माए और इस केमपस की स्कूल की जितनी जरूरियत है उसके आगे के जो अजाईम है आपके आगे बढ़ाता रहे तमाम जरूरियत को पुरा फर्माए वक्त की नजाकत के पेशे नजर मैं इन ही चन्द बातों पर खतम करता हूँ वो एक बात रह गई कि चार चीजें होंगी तो आदमी सक्सेस्फुल लाइब बनाता है एक उपर वाले का वफादार होना जिन्दगी में अच्छा कैरेक्टर इक्तियार करना तीसरा आपस में दूसरे को दो टोक हक बात कर देनी जो सच्ची बात हो लेकिन कहने का अलग अन्दास देखो हथोड़ा लोहे को अलग परीगे से मारा जाता है सोने को अलग परीगे से मारा जाता है बराबर है अच्छा और कैंची कैंची सब कैंची है कपड़ा काटने की कैची अलग है लोहा काटने की कैची अलग है और बाल काटने की कैची अलग है तो बात करने का अंदाज हमारे पास होना चाहिए किस आत्मी के साथ किस अंदाज की बात की जाए ये भी एज्यूकेशन के लिए जरूरी है और आखरी चौती चीज़ है हमें किसी भी मैदान को चूस करके उसके उपर जमे रहना कन्फियूज वाली लाइफ नहीं गुजारने की हम लोग आजकल कन्फियूजन में जी रहें ये कन्फियूजन को खतम करके कॉन्फिडंस पैदा करो ये बहुत जरूरी है कॉन्फिडंस होगा ओवर कॉन्फिडंस नहीं गैने का लेकिन सेल्फ कॉन्फिडंस तो होना चाहिए न तो आदमी आगे कोई काम कर सकता है अल्ला जाला हम सब को बे इंतिहा कबूल फरमाए मैं महरूम हुआ कि मैडम साहिबा का लेक्चर में नहीं सुन सका लेकिन अगर किसी के पास रेकॉर्ड किया हुआ हो तो जरूर मुझको इनायत फरमाएं कि जिन्दगी सीखने और सिखाने की है हम कभी भी ये दावा नहीं कर सकते कि हम इतने बड़े हो गए हम इनसे क्यों नहीं सिखेंगे मैं जरूर चाहता हूँ कि मैडम ने जो मोटिवेशन के तरीखे बताएं और बहुत से तरीखे इन्होंने आपको जदाए हैं मैं भी सिखना चाहता हूँ इनसान मरते दम तक एक तालिब इल्म बनकर रहे तो फिर कभी भी उसकी जिन्दगी में प्राउड नहीं आता प्राउड जहां आया सुन लो आपका प्रोग्रेस वहीं अटक जाएगा प्राउड आया कि मामला गया काम से प्राउड कभी नहीं आना चाहिए हुबावे बहर को देखो कि कैसे सर उठाता है हुबावे बहर को देखो कि कैसे सर उठाता है तकब्र वो बुरी शे है जो फौरन तूट जाता है और सुरावी सर गिगू हो जे भर देती है प्रावाणा सुरावी देखे आपने एक तो उर्दू की नहीं जानते ना यार तो में लोग मुसीबत यह है सुरावी जानते हो वो ऐसा मश्कीजा आता है पतला ऐसा पतला उसमें पूरा पानी भरा हुआ है आप उसमें से पानी निकल सकते हो नहीं जब तक वो जुकेगी नहीं तब तक वो किसी को सेराव नहीं करेगी तो जब तक हम जुकेंगे नहीं तक तक किसी को फाइदा नहीं पहुचा सकेंगे इसलिए हमें सुराही से सबक लेना चाहिए अजाइम हमारे बलंद हो लेकिन प्राउड नहीं होना चाहिए हमें दो चार बाते पुड़ते लिखते आ गया बोलते आ गया हम समझें कि हम सब कुछ हो गए नहीं हमें ये तालीम दी गई कि हुआरे से लेकर खबर में जाने तक हम स्टूड़न्ट बन कर रहेंगे तो हमारी तरक्ती होती रहेगी वा आखिरु दावाना अदिल्हम्दुल्लाह रब्लामीन वस्सलाम अलेकुम वरहमतुल्लाह वरकातु